So hey guys welcome back to another new video. Guys आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं बिना कोई एप्लीकेशन डाउनलोड किए बिना किसी भी एप्लीकेशन को लॉक कैसे लगाना है, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं। सो दोस्तों आप देख सकते हो मेरा Instagram पे लॉक लग चुका है। तो दोस्तों आप भी कुछ इस तरह से किसी भी एप्लीकेशन को बिना कोई एप्लीकेशन डाउनलोड किए बिना आप Instagram पे या किसी भी एप्लीकेशन को लॉक कैसे लगाना है, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ। सो दोस्तों बिना स्किप किए वीडियो एंड तक ज़रूर देखना। तो सबकी मोबाइल में ये फ्यूचर रहता है तो किसी को पता नहीं लगता कि एप्ली फ्यूचर आपको कहाँ मिलता है। सो दोस्तों इस वीडियो में मैं आपको स्टेप बाय स्टेप आपको दिखा देता हूँ आप एप्लीकेशन को लॉक कैसे लगा सकते हो। सो दोस्तों चलिए वीडियो शुरू करते हैं। सो दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले आपको एक छोटी सी रिक्वेस्ट करता हूं, तो अभी तक आप हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिए, साथ ही बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर दीजिए। इसी तरह का आपको tricks and tips related video आपको इस चैनल में रेगुलर आपको मिलता रहता है। दोस्तों चलिए बिना टाइम वेस्ट किए वीडियो शुरू करते हैं। सो दोस्तों सबसे पहले आपको क्या करना होगा, तो आपके मोबाइल में सेटिंग एप्लीकेशन फीचर रहता ही रहता है, तो आपको सेटिंग फीचर को आपको ओपन कर देना होगा। तो मैं सेटिंग ओपन कर देता हूँ। तो सिंपल से आपको सेटिंग ओपन कर देना होगा। तो ओपन करने के बाद बहुत सारे आपको इधर फीचर मिल जाएगा। तो आपको क्या करना होगा, नीचे की साइड में आपको स्क्रॉल करते जाना होगा इस तरह से। तो आपको मैं बता देता हूँ सभी android डिवाइस में अलग-अलग फीचर रहता है। तो मैं आपको बता देता हूँ, सैमसंग, वीवो या ओप्पो आप मोबाइल यूज़ करते हो तो आपको प्राइवेसी में मिल जाएगा app lock करके। तो इसके अंदर मैं मेरा इन्फिनिक्स मोबाइल है तो इसके अंदर मेरे को फीचर नहीं मिलता, तो मेरे मेरे को दूसरी फीचर मिलता है। तो इन्फिनिक्स मोबाइल है तो मेरा इसके अंदर नहीं मिलता, प्राइवेसी के अंदर मेरे को इसके सिक्योरिटी का एक फीचर है ना, इसके अंदर मेरे को वो फीचर मिल जाएगा। तो आप देख सकते हो नीचे की साइड में app lock करके एक फीचर है। तो सबके मोबाइल में ये अलग-अलग फीचर में रहता है। तो मैं आपको बता दिया हूँ प्राइवेसी के अंदर भी रहता है या तो आपको सिक्योरिटी के दोनों फीचर में आपको मिल जाएगा। तो आपके आप सैमसंग या ओप्पो वीवो यूज़ करते हो तो आपको प्राइवेसी में मिल जाएगा। मैं इन्फिनिक्स अलग डिवाइस है तो इसके अंदर मैं सिक्योरिटी के अंदर मेरे को app lock मिल जाएगा। तो सिंपल सा आपको नीचे की साइड में आप देख सकते हो app lock करके एक फीचर है। तो सिंपल सा आपको उस ऑप्शन के ऊपर आपको क्लिक कर देना होगा। क्लिक करने के बाद आपको स्क्रीन पासवर्ड आपको इधर डाल देना होगा। मैं स्क्रीन पासवर्ड डाल देता हूँ। इस तरह से डालने के बाद कुछ इस तरह से आपको पेज ओपन हो जाएगा। तो ओपन होने के बाद आपको कौन सा एप्लीकेशन को आप लॉक लगाना चाहते हो इधर से आप लगा सकते हो। तो आप देख सकते हो मैं पबजी को लगा देता हूँ। तो इस तरह से करके आपको किसी भी एप्लीकेशन को इधर से लॉक लगा सकते हो। तो आपको पासवर्ड चेंज करना चाहते हो तो ऊपर की साइड में आपको सेटिंग का एक ऑप्शन मिलेगा। सिंपल सा आपको सेटिंग के ऊपर आपको क्लिक कर देना होगा। तो क्लिक करने के बाद आपको इधर नीचे की साइड में आप देख सकते हो चेंज पासवर्ड का एक ऑप्शन मिलता है। सिंपल सा आपको उसके ऊपर आप क्लिक करके क्लिक करने के बाद आपको इधर से किसी भी एक पासवर्ड को आपको इधर से लगा देना होगा। लगाने के बाद ऑटोमेटिकली पासवर्ड चेंज हो जाएगा। तो इस तरह से करके कोई भी एप्लीकेशन को आप इजी तरह से आप बिना कोई एप्लीकेशन डाउनलोड किए बिना आप लॉक लगा सकते हो। तो आप देख सकते हो मैं पबजी ओपन कर देता हूँ। तो ओपन करने के बाद कुछ इस तरह से आपको शो हो जाएगा। तो सिंपल सा मैं इसको राइट इस तरह से लॉक खोलता हूँ। लॉक खोलने के बाद मेरा पबजी ऑन हो जाता है। तो इस तरह से करके आप बिना कोई एप्लीकेशन डाउनलोड किए बिना आप एप्लीकेशन को आप लॉक लगा सकते हो। तो आपके मोबाइल में सेटिंग के अंदर वो फीचर नहीं मिल रहा है तो आपका मोबाइल का नाम क्या है वो मेरे को कमेंट करके बता सकते हो। उस मोबाइल में आपको कहाँ मिलेगा मैं आपको कमेंट करके आपको मैं रिप्लाई दे दी दूँगा। तो इस वीडियो में मैं इतना ही आपको बता दिया हूँ। तो आप किसी भी एप्लीकेशन को कैसे लॉक लगाना है, तो वीडियो कैसी लगी आप कमेंट करके बता सकते हो। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर देना। तो अभी तक आप हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिए, साथ ही बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर दीजिए। इसी तरह का आपको tricks and tips related video आपको इस चैनल में रेगुलर आपको मिलता रहता है। सो दोस्तों आपको किसी भी प्रॉब्लम आ रही तो मेरे को Instagram पर डायरेक्ट मैसेज कर सकते हो। Instagram का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, डायरेक्ट आप मेरे को कॉन्टैक्ट भी कर सकते हो। सो दोस्तों चलिए नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।